नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? तो आप लोग स्टडी कर रहे होंगे, मुझे आसा है आज हम लोग चैप्टर थ्री, क्लासिक्स का हिस्ट्री देखेंगे इन दा अर्लियेस्ट सीटी, जानि आरंबिक नगर आप लोग कमेंट में हमें ये भी बदाया कीजिए कि आपको ये जो डबल फेज में मिल रहा है जिसमें हिंदिय और इंगलिज दोनों आपके स्केन पे दिखाई पड़ते हैं तो ये विडियो आपको कैसा लग रहा है आपको पढ़ने में असानी हो रही है या नहीं आप बताई लिए तो चलिए शुरू करते हैं एक छोटी सी स्टोरी से Saving and Old Building जस्पाल और हरप्रित जस्पाल और हरप्रित की एक कहानी है जो एक छोटे से लेन में जस्पाल और हरप्रित were playing cricket in the lane outside their home when they noticed the people who were admiring the dilapidated old building that the children called the hunted house यानि की जब जस्पाल और हरप्रित घर के बाहर पास की गली में cricket खेल रहे थे तो उन्होंने देखा कि जो वो खंधर एरिया था कि खंधर एरिया का तारीफ लोग कर रहे थे जिसे गली के बच्चे भूतहा घर haunted house कहा करते थे इसकी वास्तु कला देखो इसकी आर्किटेक्चर देखो इस बीटिफुल हाउस वाई दे वंडर्ड वोड एनिवडी दे एनिवडी वी इंट्रेस्टे इन दो ओल्ड रन डाउन हाउसेस तो उनकी बातों को सुनकर ये काफी अचंबित हो जाते हैं कि क्या कोई इतना इंट्रेस्टेड हो सकता इस खंधर में भी जो इसकी मरम्मत कराने की विवस्था कर रहा है और इसकी खुबसूरती के लिए इसको संरक्षित करने की विवस्था करने की बात कर रहा हो तो ये काफी अचम्वित कर देने वाली बात थी ये हर प्रित के लिए और जस्पाल के लिए तो अब हम लोग चलते हैं आगे कि ये खंडर की जो बाते हो रही थी वो हमारे लिए कैसे इंपोर्टेंट हम बात करते हैं हम अपने देश के ओल्ड बिल्डिंग्स के बारे में तो हमें पता चलता है कि very often old building have a story to tell कुछ न कुछ कहानिया होती है जो पुराने बिल्डिंग्स होते हैं उसके पीछे नेरली 150 यह एगो लगवग 1500 साल पहले 1921-22 में रेल्वे लाइनस वे बिलेड द दाउन लगवग 100 यह एगो लेल्वे लाइनस वे बिलेड दाउन पर फॉस्स ताइम पंजाब इंजिनियर्स अस्टमल अपन अपन थाइट आप्पा इं पर जेंट पाकिस्तान जब पंजाब में पहली बार रेल्वे लाइन विशाई जा रहे थी तो इंजिनियर्स जो इस काम में जुड़े हुए थे उन्हें कुछ अलग तरह का जगह मिला हडपा का पुरा अस्थल मिला जो कि आज के आधोनिक पाकिस्तान में है अर ये एक ऐसा खंडर था जहां अच्छी क्वालिटी की इटें रेडिमेड इटें जो हाई क्वालिटी की थी उसका एक बिशाल भंडार था एक माउंड था तो दे कैरीड आप थाउजंड सब्रीक फर्म दे वाल अप दे ओल्ड विल्डिमेड इटें को उखाड कर रेल्वे लाइन को बिल्ड करना शुरू कर दिया बहुत सारे ऐसी बिल्डेंगे थे जो कम्पलीटली पूरे तरीके से नस्ट हो चुकी थी और देन वाउट एटी एर एगो लगभग असी साल पहले आज से असी साल पहले आर्केोलोजिस्ट फाउट एट और रियालाइज देट दिस वाज वाज पूरे ओल्डेस्ट सीटी इन दे सबकंटिनेंट देड़ सो साल पहले जब रेल्वे लाइन की सुरुवात हो रही थी तब ये जगह मिला था लेकिन लगभग असी साल पहले ये कनफर्म हुआ आर्केोलोजिस्ट ने ये कनफर्म किया और लोगों ने ये रियलाइज किया कि ये जो खंधर है वो इस उप महादीप का इस सबकंटिनेंट का सबसे पुराने खंधरों में से पुराने इमारतों में से एक है as this was the first city to be discovered all other sites from where similar buildings were found were described as हडपा तो चुकि यहाँ इस नगर की खोश सबसे पहले हुई थी तो इसके साथ बाद में मिलने वाले और भी जितने सभी sites थे जो पुरास्तल थे जो इमारते थी जो चीजे मिली उन्हें हडपा सभ्यता का नाम दिया गया अहडपा सभ्यता की इमारते कही गई इस city is developed about 4700 years ago लगवक 4700 साल पहले इस city का development हुआ था So very often old buildings are pulled down to make way for new construction Do you think it is important to preserve old building? क्या आपको लगता है कि पुराने खंठरों को हमें preserve करना चाहिए? क्या पुरानी इमारतों को तोड़कर उनकी जगा नए भवन बनाये जाने चाहिए? यह बनाये जाते हैं तो आप इस पे अपना विचार देंगे So what was special about these sites? इन sites के बारे में इनकी क्या विशेश्था थी? इन sites का क्या विशेश्था था जो इसे preserve करना चाहते थे लोग Many of these sites were divided into two or more parts जितने भी नगर थे, इन सभी नगरों को दो भागों में बाटा गया था, ज्यादा था दो हिस्सों में विभाजित किया गया था Samanita prior, usually the part to the west was smaller but higher जो पश्मी भाग था, वो छोटा था, लेकिन उचाई पर बना हुआ था And archaeologists describe this as the citadel जो archaeologists थे, जो पुरातत विद्ध थे, उन्होंने इस उचाई वाले भाग को नगर दुर्ग कहा है वहीं दूसरी तरफ, the part to the east was larger but lower East का भाग जो था, वो part larger था, बड़ा था, लेकिन निचले हिस्सों में था This is called the lower town, ऐसे लिए इसे निचला नगर कहा गया But very often walls of baked bricks bear, built around each part लगबक दोनो हिस्सों की चारदिवारियों पक्की इटों की बनाई गयी थी और इसकी इटे इतनी अच्छी पकी हुई थी The bricks were laid in an interlocking pattern and that made the walls strong So well baked जो इटे थी, जो लगबक thousands of years तक चलने वाले थे The bricks were so well baked that they have lasted for thousands of years 1000 सालों तक ये दिवारे, ये जो इटों से बनी हुई दिवारे थी, वो सुरक्षित खड़ी थी दिवार बनाने के लिए इटों की जो चिनाई इस तरह करते थे कि जिसकी दिवारे, जिससे दिवारे खुबसूरत हो जाती थी और मजबूत भी होती थी कुछ नगर के दूर्ग में कुछ खास हिमारतें बनाए गई थी अगर मिशाल के तौर पे हम उदारन के तौर पे देखें तो इन मोहन जुदाडो में एक खास तलाब बनाए गया था जिसको पुरातत उबिदो ने महान असनानगार का नाम दिया और इस तलाब को बनाने में इट और प्लास्टर का इस्तमाल किया गया था आर्केलोजिस्ट कॉल दा ग्रेट बाथ वास बिल्ट इन दिस एरिया और इस वास लाइंड बिद ब्रिक्स कोटेड बिद प्लास्टर अड में वाटर टाइट बिद लेयर अफ नेचरल टार इटों और प्लास्टर से बनाया गया ये दिवाल में पानी के रिसाव को रोकने के लिए इसके उपर चारकोल की परत चड़ाई गई थी चारकोल आप समझ रहे होंगे जो रोड बनाने में आप देखते हैं काले कलर की ब्लेक कलर की जो मेटेरियल यूज़ की जाती है जो काफी चिपचिपी होती है और जो गिट्टी को अपने साथ जोड कर रखने का काम करती है उससे इस पे लिपाई की गई थी कि पानी इससे बाहर ना रिसे यहां जो सीडियां थी वो उपर से नीचे की और दो तरफ से आ रही थी है ना दो तरफ से उतरने के लिए सीडिया बनाई गई थी और चारों तरफ से कमरे बनाई गए थे और साथ ही साथ water was probably brought in form of well and drained out after use पानी भरने के लिए इसमें एक समुचित बेहस्था की गई थी और असनान करने के बाद पानी को खाली करने के लिए भी इससे बेहस्था की गई थी perhaps important people took a dip in this tank on a special occasion और यहां बिशेस्ट नागरिकों का बिशे सबसरों पे असनान करने का रिवास था ऐसा माना जाता है सायद ऐसा ही हुआ होगा other cities such as काली बंगन और लोथल had fire altars where sacrifices may have been performed कुछ और other cities हैं जिसमें से काली बंगन और लोथल जैसे नगरों का नाम आता है जहां अगनी कुंड मिले हैं संभवता यहां अग्य किये जाते थे यहां sacrifices होता था and some cities like मोहन जोदारो हडपा और लोथल had elaborated a store house कुछ ऐसे जगह हैं जैसे कि हडपा मोहन जोदो और लोथल जहां पे बड़े बड़े भंडार ग्रे भी मिले हैं जिससे पलता चलता है कि यहां पे अनाजों को यह और भी अलग चीजों को भंडारित किया जाता था storage की facility available थी यहां पे देखते हैं कि जो cities found हुआ था पंजाव एंड सिंध में जो कि आज पाकिस्तान में है गुजरात, राजस्तान, हरियाना और पंजाब जो कि आज इंडिया में है an archaeologist have found a set of unique objects in almost all these sites और इस सभी sites और अलग अलग तरीके के objects मिले हैं जिसमें से red pottery जो है painted with design in black stone weight है, seal है, special weeds है, copper tools है और बहुत सारे ऐसे stone tools मिले हैं जो यहां पे find out किये गया है तो यह एक map number 3 में आपका दिया हुग गया है, earliest city in subcontinent देखें, जेलम, चिलाव और आभी नदी है और इसके आसपास का जो सहर जो खोजा गया था उसमें हडपा, राखीगड़ी, काली बंगन और गनवेरी वाला इधर देखें, इंडस river के बगल में मोहन जोदारो, चानहुद्रो, सुतकोटदा, धौला बीरा, एंड लोथल यह सारे जो sites हैं, वो सभी हडपान sites कहलाते हैं तो इससे related अब आप question करेंगे, कि इस समय जो sites खोजे गये थे इसमें क्या special था, यानि what was the feature of हडपान cities या how the cities constructed in हडपा civilization पहला है, दूसरा है कि आप एक list बनाएंगे कि list out some हडपन cities which found out by the archaeologist तो यह हडपन cities में आप क्या करेंगे, इन सारे चुजों का नाम लिखेंगे इन सारे जगों का नाम इन सारे जगों का नाम आप लिखेंगे, नाम क्या क्या है तो हडपा, राखिगड़ी, काली बंगा, गंबेरी वाला, चानहुद्रो, सोतकाको, मोहन जोदाडो, धोला बीडा, सुरकोटदा, लोथल और प्रयास करेंगे कि कौन से स्टेट में ये इस्टेबलिश है, कौन से स्टेट में ये लोकेटेड है, इसको भी आप लिखें धन्यवाद